टाइम मुझे शरम आती है खुद को हिंदू बताते हुए और ऐसा क्यों क्यों कि बार बार मेरे वो सो कॉल हिंदू लोग जो मुसल्मानों को नीचा दिखाने के लिए बार बार ऐसी हरकते करते हैं जिससे ये कहने में शरम आती है कि मैं एक हिंदू हूँ अरे कैसे शरम नहीं आएगी यार हिजाब को लेकर आप लोग विरोध कर रहे हो अगर लड़की परदे में है तो उसकी क्या गलती है अगर लड़की छोटे कपड़े पहनते हैं तो यही वो लोग एक सबसे पहले सवाल उठाते हैं कि लड़की ने छोटे कपड़े पहनते है व्हें से उसका रेप हुआ, अगर ब्रा या पेंटी चलती है तो उसका रेप हुआ अगर लड़की हिजाब पहनने से दिक्कत नहीं है तो ये हिंदुवादी खुद को बताने वाले रामभुत बोलने वाले अरे तुम्हें किस ने हग दिया है एक लड़की पर ये इस तरह से पूरी भीर कटा करके एक लड़की को ड़ाने का लड़की मैं भी हूं और फक्र के साथ उस लड़की होने का प्राउट करती ह तुकि उस लड़की ने इतनी भीड में जो साहस और हिम्मत दिखाई है सेल्यूट है उस लड़की को यार तुम उस हर लड़की के लिए इंस्पिरेशन हो जो लड़की सामने आने से बात करने से ड़ती है अरे तुम खुद को रामभक्त बताते हो शर्मानी चाहिए तुम्ह अरे काई के रामभक्त हो या तुम केवल रोड पर श्री राम के नारे लगाने से हिंदू काटे जाने सा मुस्लिम काटे जाएंगे राम राम चिलाएंगे जैसे नारे लगाने से तुम हिंदू और रामभक्त हो जाओगे सीरियसली आयो किडिंग नो ब्रो नो नहीं होने कौन सा तुमने भगवत गीता पढ़ाया है जहां यह बोला गया है कि दूसरे धर्म की महिलाओं को दूसरे धर्म को नीचा दिखाओ और खुद को उपर लेकर आओ तुम्हारे माबाप ने तुम्हें शायद यही सिखाया होगा कि अपना धर्म अपना है और दूसरों का धर्म नीचे है यही सिखाया ने तुम्हें सवाल उस सरकार पर उठाती हूँ जो बार बार चुनाव से पहले हिंदू-मुस्लिम करती है अरे क्यों भाई रोजगार के मुद्धे पर आके लड़ो माँ चुनाव क्यों तुम्हारा चुनाब से पहले ये हिजाब ये हिंदो मुसलिम ये नावे तुम्हे तक्रीफ देते हैं क्यों देते हैं अगर सौ की भीड में वो बंदा जेश्री नाम के नारे लगा सकते हैं तो ये एक लड़की करें कि अल्ला हुआ अकबर क्यों नहीं कर सकती है क्या तुम्हें हांके कि सिर्थ तुम जेश्री नाम के नारे लगाओगे धन को नीचा दिखाया जाता हो बार बार कहा है वो भाच्पा के नेता हमारे भाच्पा के जो नेता है कर्नातक किसी हैं क्यों चुपी साधे बैटे हैं अब महिलाओं की सुरक्षा नहीं याद आई अब आपकी सरकास अब का सात सथ का विकास पर बात नहीं करेगी किस बात का डर सता रहा है आपको जवाब दीजिये ना कहा है स्मृती रानी कहा है मिनाक्षि लेकि कहा है निर्मला सीधा रमन जो राहुल गांधी पर एक सवाल ख क्यों नहीं आके सामने इंदू मुस्तिम करते हैं। क्यों हर बात से पहले उन गुंडों को छोड़ देते हैं जो आपका काम करते들ow कि महिईला है। इतना ही शॉक है न लड़ने का तो सामने आकर लड़िये नॉफ क्यों पीठ पीछे वार करते हैं किस बात का खौफ है बाचपा के अंधभक्त वैसे सीना ताने खड़े रहते हैं महिला हैं सुरक्षित है मैं चनाभी दौरा कर रही हूँ आप लोग मानेंगे नहीं इतने अंधभक्तों से टक रहा हूँ जा कहते हैं आप यहां घड़ी है न तुम्हें सवाल उठाते हो लड़की के हिजाब पहने पर तुम्हें सवाल उठाते हो तुम्हें कौन हक दे रहा है हार हक तुम्हें किस ने दिया है सम्विधान में तो यह हक लिखा नहीं है कि किसी रिलेजन को छोटा दिखाओ किसी लड़की को नीचा दिखाओ किसी धर बाद उनका साथ देते रहोगे और हिंडू मुस्लिम करते रहोगे आज तो केवल हिजाब पे हुआ है सवाल खड़ा आगने वाले वक्त में देखो ना जाने कितने मुद्दों पर सवाल खड़े उतरेंगे महलाओं का घर से निकलना ना बंद कर देना यार कुछ दिनों में तो ऐसा ना हो कि अरे देखो हिंडू मुस्लिम लड़ की घर से कैसे बाहर निकल रही है उसको घर के अंदर डालो तुकि वो मुसल्मान है ना वो पड़ नहीं सकती वो कॉलेज नहीं जा सकती और तुम हिंड मैं एक सवाल आखरी में करना चाहूंगी अगर हिंडू मुसलिम करने से इस देश का विकास हो रहा है तो मैं कहती हूँ हर रोज हिंडू मुसलिम करो करो हिंडू मुसलिम आज तो एक लड़की को शिकार बनाए हैं दस लड़कियों को शिकार बनाओ अरे शर्म करो यार नी